हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Gossip with Garima और मैं हूं आपके साथ Garima Bajpai. तो चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर आज के इस वीडियो में क्या इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। देखिए, journalism से जुड़ा एक बड़ा कॉमन सा सवाल है जो लगभग आपसे कई बार लोगों ने किया होगा। लाइक सिर्फ ये सवाल सिर्फ वो लोग नहीं करते जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, बल्कि एक आम व्यक्ति के मन में भी ये सवाल जरूर आता है, मुझे ऐसा पता है। जी हाँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये किया है और वो ये है कि आखिर जो रिपोर्टर्स होते हैं उनके पास सारी खबरें कैसे पहुंच जाती हैं। मतलब एक बंदा, क्योंकि अमूमन एक जगह पर एक रिपोर्टर होता है या फिर कोई बहुत बड़ी जगह है तो बहुत सारे रिपोर्टर्स होते हैं, लेकिन जो भी रिपोर्टर होता है उसके पास ये सारी खबरें कैसे, कुछ भी होता है, कोई भी खबर है तो उन तक कैसे पहुंच जाती है और कैसे फिर वो टीवी पर आती है। ये सवाल बड़ा मतलब सामान्य है, क्योंकि आप देखते हैं twenty four into seven TV चलता रहता है, खबरें आती रहती हैं। खबरें कहाँ से आती हैं, रिपोर्टर को कैसे मिलती हैं, ये जानना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। देखिए है क्या, जो रिपोर्टर होता है, जो फील्ड पर काम करता है एक चैनल के लिए, वो कई तरह से खबरें जुटाता है और उसके बाद ही चैनल तक पहुंचाता है। अब वो कैसे खबरें जुटाता है, कैसे उस तक खबरें पहुंचती हैं, क्योंकि एक बंदा हर जगह पर एक समय पर तो नहीं रह सकता ना, और एक समय पर कई सारी घटनाएं घट जाती हैं, तो उनकी जानकारी कैसे मिलती है। होता क्या है, देखिए पूरी जानकारी आपको तभी मिलेगी जब आप पूरा वीडियो देखेंगे और समझेंगे। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं, बहुत सारे ऐसे सोर्सेज होते हैं जिनके थ्रू रिपोर्टर्स जो होते हैं वो खबरों को जुटाते हैं। लाइक like, सबसे सामान्य आज के टाइम पे जो हो गया है, मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली बता रही हूँ, वो है पढ़ाई के उसमें नहीं बता रही हूँ, वो है व्हाट्सएप। क्योंकि व्हाट्सएप के थ्रू बहुत सारी खबरें आती रहती हैं, बहुत सारी खबरें मिलती रहती हैं। जैसे कि जैसे मैं कानपुर की बात करती हूँ, जैसे कि कानपुर में किसी चैनल का कोई रिपोर्टर है, तो एक तो ये होता है कि जो सारे पत्रकार होते हैं ना, ये सारे पत्रकार आपस में जुड़े हुए होते हैं। व्हाट्सएप पर इनके ग्रुप होते हैं, हर चैनल का अलग ग्रुप होता है, और हर व्यक्ति, जैसे किसी के पास भारत समाचार का की आईडी है तो उसने भारत समाचार के नाम से ग्रुप बना रखा है। अब उसमें जरूरी नहीं है कि सिर्फ भारत समाचार के लोग ही ऐड हो, वो रिपोर्टर अपने और लोगों को भी ऐड करता है ताकि वहां पर खबरें आती रहें, सर्कुलेट होती रहें। और एक ग्रुप होता है ऐसा कुछ जिसमें सारे पत्रकार ऐड होते हैं, बहुत सारे, लगभग दो ढाई सौ तीन सौ लोग ऐड हो जाते हैं, और वहां पर सारी खबरें एक दूसरे को मिलती रहती हैं। और एक चीज और, कुछ ऐसी जगह भी होती है, लाइक आपने सुना होगा लगभग हर जगह पर प्रेस क्लब होता है। ये प्रेस क्लब आखिर क्या होता है? देखिए, एक हम सामान्य भाषा में कह लें तो अड्डा, जैसे हर पत्रकार, मतलब हर जगह पर पत्रकार जो होते हैं वो एक अड्डा बनाकर रखते हैं जहां पर सब बैठकर आपस में एक दूसरे से कुछ डिस्कस कर सके। अगर कोई टॉपिक है, कोई खबर है, कुछ मतलब कोई भी बातचीत उन्हें करनी है तो वो वहां पर बैठकर कर सकते हैं, और उसे हम प्रेस क्लब कहते हैं। यहाँ पर बहुत तरह के अन्य मुद्दों का भी डिस्कशन होता है जो मतलब उनके होते हैं, लेकिन ये वो जगह होती है जहाँ सारे पत्रकार एक दूसरे से खबरों को शेयर करते हैं। लेकिन हाँ, एक चीज है, एक्सक्लूसिव खबर कोई भी नहीं बताता है। लाइक कोई नॉर्मल खबर है, मतलब खबर है, सिर्फ नॉर्मल अपडेट है, तो वो तो एक दूसरे के साथ शेयर किया जाता है, लेकिन एक्सक्लूसिव कभी भी शेयर नहीं करते, क्योंकि उसमें आपको आपका प्रॉफिट है। अगर कोई आपके पास बिल्कुल सबसे पहले खबर मिल गई तो आप उसे दूसरों को थोड़ी ना बताएंगे, आप सबसे पहले उसे अपने चैनल पर चलवाएंगे और उसके बाद तो फिर सर्कुलेट हो ही जाती है खबर।
तो एक तो इस तरह से रिपोर्टर को खबरें मिलती हैं। रिपोर्टर फील्ड पर रहता है, उसके स्टिंगर्स रहते हैं। स्टिंगर्स यानी कि वो अपने स्टिंगर्स चैनल की ओर से भी रखे जाते हैं, वो रिपोर्टर को खबर देते हैं, फिर रिपोर्टर रिपोर्ट करता है। एक ये सोर्स होता है और न्यूज सोर्सेज और भी बहुत सारे होते हैं रिपोर्टर्स के, लाइक प्रशासनिक भवन की अगर कोई खबर है सपोज, मतलब जो ये जो सरकारी भवन होते हैं, जो भी खबरें यहाँ से आती हैं वो कैसे मिलती हैं, होता क्या है यहाँ पर भी इनके सोर्सेज होते हैं। अब सोर्सेज जैसे कि सोर्सेज बहुत सामान्य हो सकते हैं, वहां पर काम करने वाला चपरासी भी एक रिपोर्टर का सोर्स हो सकता है, उसका काम करने के लिए वहां पर वो प्रेजेंट होता है। तो अब ये समझ लीजिए आप कि एक चपरासी को अगर कभी कभी रिपोर्टर चाय पिला देता है या पचास सौ पचास रुपए दे दिया, तो वो भी उसे अंदर की खबर पहुंचा सकता है कि कब कहाँ क्या होने वाला है। तो इस तरह से अपने सोर्सेज बनाए जाते हैं और इस तरह से इस खबरों को वहां पर गेन किया जाता है। और क्या होता है देखिए, और जैसे कि प्रशासनिक भवन में प्रेस विज्ञप्ति, हाँ, जब कोई बड़ा इवेंट होता है, जब कुछ बड़ा कोई मतलब जानकारी दी जाती है, कुछ ऐसा होता है, तो फिर उसके लिए प्रॉपर प्रेस रिलीज किया जाता है, मीडिया मीडिया को इनवाइट किया जाता है, मीडिया इनविटेशन छपता है। जैसे हम कुछ किसी योजना को लॉन्च कर रहे हैं सपोज योगी जी, तो योगी जी क्या करते हैं, मीडिया को इन्वाइट करते हैं कि आओ और इस इवेंट को कवर करो और ये अपने उसमें चलाओ। तो ये होता है मतलब मीडिया इन्विटेशन, मीडिया को इन्वाइट करके बताया जाता है और फिर वो खबरें दूसरे दिन सभी जगह पर चलती हैं। तो एक तो इस तरह से खबर मिलती है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपके सोर्सेज बहुत तगड़े होने चाहिए। लाइक अस्पताल है सपोज, हॉस्पिटल है, अब हॉस्पिटल से खबरें कैसे मिलेंगी, हॉस्पिटल में कुछ हो जाता है तो अंदर की खबर कैसे मिलेगी, हॉस्पिटल में भी आपका बंदा होना चाहिए। और जो रिपोर्टर्स होते हैं अमूमन हर जगह पर इनका कोई ना कोई होता है जो सही, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट यही होते हैं, सबसे बड़ी खबर और सबसे अंदर की बात आपको यही लोग बता सकते हैं और इनके साथ आपको अच्छा व्यवहार बनाकर रखना पड़ता है, तभी आपका काम हल हो पाएगा। तो इन लोगों से कभी भी मतलब अपने रिश्ते मत बिगाड़िएगा। और क्या होता है देखिए, और ये होता है कि मैंने बताया ना व्हाट्सएप ग्रुप पे बहुत सारे सर्कुलेट होती रहती है, बहुत सारी ऐसी खबरें होती हैं आपको नहीं पहुंची लेकिन हाँ दूसरे को मिली तो आपने तुरंत व्हाट्सएप पर उसने डाली, आपने तुरंत उस पर अपडेट लिया और अपने चैनल पर चलवा दिया। और हाँ, और होता क्या है, ये सारी खबरें जब रिपोर्टर को मिलती हैं उसके बाद रिपोर्टर इसे अपने इनपुट को भेजता है और इनपुट फिर फाइनल आउटपुट को, वो पूरा एक लंबा प्रोसेस है मैंने आपको बता रखा है, वहां पर आप जाकर उसे आगे बढ़ा सकते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि कुछ खबरें प्रॉपर ऑफिस में ही मतलब मॉनिटरिंग के थ्रू पकड़ी जाती हैं कि आपके क्षेत्र की कोई खबर है जो आप तक नहीं पहुंची, आप नहीं चला पाए, लेकिन कोई दूसरा चैनल वो खबर चला रहा है, तो जो मॉनिटरिंग पर चैनल में बंदे बैठे होते हैं वो ये देखते हैं कि अरे कानपुर की खबर चल रही है, हमारे रिपोर्टर ने तो नहीं भेजी, वो तुरंत आपको कॉल करेंगे और आपसे पूछेंगे कि ये खबर है, आप उसका तुरंत अपडेट लेकर दो, तब आपको खबर मिलेगी। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको अपडेट रहना चाहिए और आप हमेशा एक्टिव रहो ताकि आपको खबर मिले, क्योंकि ऐसे मौकों पर डांट भी पड़ जाती है, अगर बड़ी खबर आपसे छूटी ना तो इनपुट वाले आपको डांट भी सकते हैं।
तो हमेशा अलर्ट रहिए और खबरें आप तक इस तरह से पहुंचेंगी। अगर आप भी रिपोर्टिंग करेंगे कभी आगे जाकर तो हमेशा सोर्सेज अच्छे बनाइएगा। हर जगह पर प्रशासनिक भवन हो, हॉस्पिटल हो, आ, मतलब कोर्ट में अगर कोई मामला चल रहा है, उसकी सुनवाई आपको मतलब चल रही है, उसका कुछ आपको अपडेट देना है तो कोर्ट में आपके कुछ बंदे होने चाहिए जो आप तक खबर पहुंचा सके कब क्या हो रहा है। आप देखते ना कि आज तक वगैरह पे कैसे बताते हैं कि अब फिलहाल कोर्ट के अंदर कार्रवाई शुरू हो चुकी, उन्हें कैसे पता, क्योंकि वो तो अंदर तक बहुत लोग, बहुत सारे लोग नहीं जाते, उनके बंदे वहां पर होते हैं, मतलब उन्होंने अपने सोर्सेज बनाकर रखे हैं जो अंदर हैं, अगर उनसे उन्होंने बात करके रखी कि कब क्या होगा वो उन्हें मैसेज के थ्रू बताते रहेंगे। इस तरह से खबरें बाहर आती हैं, क्योंकि कोर्ट रूम के अंदर रिपोर्टर नहीं है, लेकिन रिपोर्टर को बराबर खबरें मिल रही हैं कि अब फिलहाल कोर्ट रूम में कार्रवाई शुरू हो चुकी है, अब इतनी देर में ये होने वाला है, अब बस फैसला आने वाला है। तो इस तरह की चीजें जो हैं आपको सोर्सेस के थ्रू ही मिलती हैं। और देखते हैं ना, बहुत मतलब पहले ही बाहर वकील नहीं आए, लेकिन उनसे पहले बता दिया जाता है कि ये फैसला सुनाया गया है, ताकि बंदा जो मौजूद है, जो सोर्स मौजूद है, उसने रिपोर्टर को इन्फॉर्म किया है कि ये खबर सामने आई है। तो, तो न्यूज सोर्सेज के बारे में आज आपको जानकारी मिली है और आप भी जब फील्ड पर जाइएगा, जब एज अ रिपोर्टर काम कीजिएगा, तो इन सारी चीजों का ध्यान रखिएगा ताकि आप अच्छे से अपनी जॉब कर सकें, अपना रोल जो है वो आप अच्छे से निभा सकें। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ ही अगर आपने अभी तक Gossip with Garima को subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिएगा, videos को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आप चाहें तो मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Anchor Garima Bajpai के नाम से मेरा अकाउंट आपको फेसबुक और ट्विटर पर मिल जाएगा। Bye bye.